आज हम बनाएंगे मिडल ईस्ट की एक बहुत ही फेमस डिज़र्ट जो कि है basbousa. ये बेसिकली एक suji ka cake है जिसके ऊपर एक्स्ट्रा शुगर सिरप यानी कि चाशनी को पोर किया जाता है, जिस वजह से ये और भी सॉफ्ट, जूसी और एकदम मॉइस्ट बन जाता है। और बनाने में ये जितना आसान है, खाने में उससे कई ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल में मैं यहाँ ले रही हूँ आधा कप रिफाइंड ऑयल। आप चाहें तो इसकी जगह बटर भी यूज़ कर सकते हैं। और साथ में इसमें डालेंगे आधा कप दही, घर की नॉर्मल ताज़ी दही यूज़ की है मैंने यहाँ। और आधा कप पिसी हुई चीनी, नॉर्मल चीनी को ग्राइंडर में डाल के ग्राइंड करके यूज़ किया है। तो बस इन तीनों चीज़ों को हम पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे तकरीबन 30-40 सेकेंड तक। तो इसे मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे डेढ़ कप यानी कि वन एंड हाफ कप सूजी। और मैंने यहाँ ये बारीक वाली सूजी ली है। इसके लिए ना मैंने नॉर्मल सूजी को ग्राइंडर में डाल के ग्राइंड करके इसे इस तरह से बारीक कर लिया था। अगर आपके पास पहले से ही बारीक वाली सूजी है तो आप उसे डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही में मैं इसमें डाल रही हूँ एक चौथाई कप मैदा। और इसी के साथ ना मैं इसमें एक चौथाई कप डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि सूखे नारियल का बुरादा इसमें डाल रही हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा फ्लेवर देगा इसमें। बट अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है या आपको ये पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो बस इसे डाल के अब हम अच्छे से इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। तो बिल्कुल इस तरह से बस हल्के हाथों से इसे कट और फोल्ड करते हुए मिक्स कर लेंगे। और इसे मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे दूध। तो मैं यहाँ एक कप दूध इसमें ऐड कर रही हूँ और इसे डाल के हम इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे इन सारी चीज़ों के साथ। और ये जो दूध मैंने यहाँ यूज़ किया है ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर के ऊपर है। तो नॉर्मल दूध जो हम सबके घर में रूटीन में आता है उसे मैंने पहले बॉईल कर लिया था और फिर जब वो थोड़ा ठंडा हो गया तब मैंने उसे यूज़ किया है। तो बस इसी के साथ अब हमारा ये बैटर बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे ढक के 10-15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे और तब तक हम अपने मोल्ड को तैयार कर लेंगे। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ ये हीट प्रूफ ग्लास बोल लिया है, यानी कि ये हाई टेम्परेचर के ऊपर टूटेगा नहीं। अगर आपके पास ऐसा कोई ग्लास का बोल नहीं है तो आप नॉर्मल इसे किसी भी केक टिन में भी बना सकते हैं। तो इसे हम ऑयल के साथ अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। तो इस तरह से ग्रीस करने के बाद अब हम इसके बेस के ऊपर ना थोड़ी सी सूजी स्प्रिंकल कर देंगे। और इसी के साथ हमारा ये मोल्ड अब बिल्कुल तैयार है। और एक तरफ मैंने अपने अवन को प्री हीट होने के लिए रख दिया है 180 डिग्री पर 15 मिनट के लिए। तो बस सारी तैयारी अब हमारी हो चुकी है। अब हमने ये जो बैटर को रेस्ट करने के लिए रखा था इसे रखे हुए 10 मिनट हो गए हैं। और आप देख रहे हैं कि जो सूजी है ये पहले से थोड़ी फूल गई है और बैटर की कंसिस्टेंसी देख रहे हैं आप, तो बिल्कुल ऐसा रखना है इसे हमें। तो अब हम अपने इस बैटर में डालेंगे एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर, आधा छोटा चम्मच बेकिंग सोडा और साथ ही में मैं इसमें आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर डाल रही हूँ इसमें फ्लेवर ऐड करने के लिए। ये वैसे बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं या फिर इसकी जगह आप अपना कोई भी और मनपसंद फ्लेवर डाल सकते हैं, जैसे कि रोज़ वाटर, केवड़ा वाटर या फिर ऑरेंज फ्लेवर भी डाल सकते हैं आप इसमें। और ये जो फ्लेवर्स हैं इसे चाहे तो आप पहले सूजी के साथ भी ऐड कर सकते हैं, बट क्योंकि मैं इसे डालना भूल गई थी तो इसीलिए मैंने इसे एंड में ऐड किया है। तो बस इसी के साथ अब हमारा ये बैटर बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे डाल देंगे अपने इस ग्रीस किए हुए मोल्ड में और इसके बाद अब हम अपने मोल्ड को हल्का सा शेक करेंगे ताकि ये ऊपर से थोड़ा स्मूथ हो जाए।
और आज ना मैं इसे अवन में बेक कर रही हूँ क्योंकि मुझे इसको ऊपर से हल्का सा ब्राउन कलर देना है। बट आपके पास अगर अवन नहीं है तो आप इसे नॉर्मल कढ़ाई में भी बना सकते हैं। उसके लिए मैंने ऊपर आई बटन में एक लिंक दिया है या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी वही लिंक आपको मिल जाएगा। उसमें मैंने सेम यही सूजी केक को कढ़ाई में बनाया था, तो आप चाहें तो इसे कढ़ाई में भी बना सकते हैं। बहुत ही सिंपल प्रोसीजर है, बस उसमें ना केक का कलर ऊपर से हल्का सा ब्राउन नहीं रहेगा। तो इसे ऊपर से हल्का ब्राउन करने के लिए मैं आज इसे अवन में बेक कर रही हूँ। तो मैंने अवन को प्री हीट करके रखा था पहले से ही 180 डिग्री पर 15 मिनट के लिए। तो अब हम अपने इस बोल को इसमें रख देंगे और अब हम इसे बेक करेंगे 180 डिग्री पर तकरीबन 25 से 30 मिनट के लिए। और ये जो टाइमिंग्स हैं ये सब अवन की अपनी अपनी है, तो आपको थोड़ा कम या ज़्यादा टाइम भी लग सकता है। तो जब तक हमारा ये केक बेक हो रहा है तब तक हम इसके लिए शुगर सिरप यानी कि चाशनी बना लेंगे। तो इसके लिए एक सॉस पैन में मैं यहाँ ले रही हूँ तीन चौथाई कप चीनी और साथ में इसमें डालेंगे एक कप पानी। आप चाहें तो चीनी और पानी की क्वांटिटी को बराबर भी रख सकते हैं अगर आपको बहुत ज़्यादा तेज़ मीठा पसंद है, बट मेरे अकॉर्डिंग इतना मीठा मुझे बिल्कुल सफिशेंट है तो मैं इसे इतनी रेशो में यूज़ करती हूँ। तो अब हम इसे मीडियम हाई फ्लेम के ऊपर चीनी को पानी में घुलने तक पका लेंगे। तो थोड़ी देर के बाद ये जो चीनी है ये अच्छे से घुल गई है पानी में। तो अब मैं इसमें ना आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो अपना मनपसंद कोई भी फ्लेवर डाल सकते हैं, रोज़ वाटर, केवड़ा वाटर, जो भी आपको पसंद हो, या फिर आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो बस इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इस चाशनी को ना हम मीडियम फ्लेम के ऊपर सिर्फ 2-3 मिनट तक और पकाएंगे। इसे हमें कोई एक तार या दो तार वाली चाशनी नहीं बनाना है, बस पतला सा शुगर सिरप बनाएंगे इसका हम। तो बस 2 मिनट तक मैंने इसे और पका लिया है और इसी के साथ हमारी ये चाशनी यानी कि शुगर सिरप बिल्कुल तैयार है। अब एंड में ना मैं इसमें ये दो पतली स्लाइसेस नींबू की ऐड कर रही हूँ, इससे इसमें हल्का सा फ्लेवर भी आएगा और साथ में हमारी ये जो चीनी है ना ये क्रिस्टलाइज नहीं होगी। तो बस इसे डाल के सिर्फ 20-30 सेकेंड तक और पकाएंगे और बस अब हम गैस को बंद कर देंगे और अपनी इस चाशनी को ना एक साइड पे रख देंगे ताकि ये बिल्कुल अच्छे से ठंडी हो जाए। और इधर ये जो basbousa को हमने बेक होने के लिए रखा था अब ये बिल्कुल अच्छे से तैयार है। मैंने इसे 25 मिनट तक बेक किया और उसके बाद जब इसको टूथपिक से चेक किया तो वो बिल्कुल क्लियर आ रही थी। और फिर मैंने अवन को बंद करके इसे बंद अवन में ही 5 मिनट तक रखा रहने दिया। तो बस अब ये बिल्कुल तैयार है और आप देख रहे हैं कि कितना यमी लग रहा है ये देखने में। और अभी ये बिल्कुल गर्म है तो इस गर्म स्टेज में ही हम इसे कट कर लेंगे। और आप इसे अपनी मनचाही किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। मैं आज इसे डायमंड शेप में कट कर रही हूँ। तो ध्यान रखिए कि सबसे पहले हम इसमें इस तरह से कट्स लगाएंगे, फिर इसके ऊपर हमें शुगर सिरप यानी कि चाशनी पोर करनी है ताकि वो इसके अंदर तक अच्छे से एब्जॉर्ब हो सके। तो बस इस तरह से कट करने के बाद इधर हमने ये जो चाशनी को ठंडा होने के लिए रखा था अब ये बिल्कुल अच्छे से ठंडी हो गई है। तो ये जो लेमन के स्लाइसेस हमने डाले थे इसे हम निकाल देंगे। तो बस अब हम अपनी इस ठंडी चाशनी को डाल देंगे इस गर्मा गर्म basbousa के ऊपर। और ध्यान रखिए कि जैसे ही आप इसे अवन से निकालें यानी कि ये पूरा गर्म हो तभी इसके ऊपर हमें चाशनी डाल देनी है। और चाहें तो आप थोड़ी सी चाशनी को बचा भी सकते हैं, जब आप इसे सर्व करेंगे तो सर्विंग के टाइम पे आप इसे ऊपर पोर करके भी सर्व कर सकते हैं। बट मैंने ये सारी चाशनी इसके ऊपर डाल दी है। तो बस अब हम अपने इस मोल्ड को थोड़ी देर के लिए इसी तरह से रख देंगे, तकरीबन आधे पौने घंटे के लिए, ताकि ये थोड़ा सा ठंडा भी हो जाए और जितनी भी चाशनी हमने इसके ऊपर पोर की है ना वो इतने में अच्छे से अब्जॉर्ब भी हो जाएगी।
तो मैंने इसे एक घंटे तक रख दिया था और आप देख रहे हैं कि जो चाशनी हमने इसके ऊपर पोर की थी वो बिल्कुल अच्छे से अब्जॉर्ब हो गई है। तो बस अब ये बिल्कुल तैयार है। और एंड में ना इसकी गार्निशिंग के लिए मैं इसके ऊपर थोड़े से बारीक कटा हुआ पिस्ता डाल रही हूँ। आप अपनी मनपसंद कोई भी गार्निशिंग कर सकते हैं इसके ऊपर। तो बस इसी के साथ तैयार है हमारा ये बहुत ही टेस्टी basbousa. तो बस अब हम इसे सर्व करेंगे। तो उसके लिए पहले ये जो साइड के छोटे छोटे पीसेस है इसे मैं निकाल दूँगी। तो बस अब हम केयरफुली इसके बाकी के पीसेस को निकाल लेंगे। तो आप देख रहे हैं कि कितना यमी लग रहा है ये देखने में और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। जब आप इसे खाएंगे ना तो आपको लगेगा कि जैसे ये मुंह में जाते ही ना बस मेल्ट हो गया हो, इतना सॉफ्ट बनता है ये। तो है ना कितना आसान इसे बनाना। तो कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी मुझे ज़रूर बताइएगा इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में। और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।